England जिसको पूरी दुनिया के अंदर एक प्रोग्रेसिव एडवांस डेमोक्रेसी माना जाता है, वहाँ आज भी राजा क्या कर रहा है? और जब हाल ही में कोरोनेशन हुआ, यानी जो ताजशाही हुई, पूरी दुनिया में देखी गई, वहाँ के लोग जो थे उससे ज़्यादा खुश नहीं थे, वो इसके खिलाफ थे। ज़्यादातर लोग इसके खिलाफ थे। पूरी दुनिया में जो कॉलोनीज उन्होंने क्रिएट की, वहाँ के लोग भी उससे ज़्यादा कुछ खुश थे नहीं। तो फिर भी आज राजा वहाँ क्यों है? इसका सिंपल जवाब है, राजा नहीं तो कौन। जो हमारी मीडिया बोलती है बार बार मोदी नहीं तो कौन, वहाँ भी यही चलता है, राजा नहीं तो कौन। और यही वजह के वजह से वहाँ पर आज भी राजा है, क्योंकि अगर आप वहाँ पे राजा को हटा देंगे तो वहाँ पास कौन आएगा? एक प्रेसिडेंट। और प्रेसिडेंट कैसा आएगा? जैसे इंडिया के अंदर आता है, क्योंकि इंडिया और England दोनों के अंदर ही पार्लियामेंट्री सिस्टम है, जिसकी वजह से जो प्रेसिडेंट चुना जाएगा वो ज़्यादातर टाइम किसी ना किसी पॉलिटिकल पार्टी को बिलोंग करेगा और वो बायस्ड टुवर्ड्स किसी भी पॉलिटिकल पार्टी के लिए होगा। और वो किसी भी पार्टी के लिए ये सिचुएशन आइडियल सिचुएशन नहीं है। उन सारी पार्टीज़ के लिए एक आइडियल सिचुएशन है कि राजा को वहाँ पास अभी भी रखें एज ए सेरेमनी के लिए, क्योंकि वो थोड़ा बहुत एक फेम लाते हैं, मतलब कि कई बार बहुत बेकार तौर पे और कभी अच्छे तौर पे, क्योंकि अभी देख ही सकते हैं कि पूरी दुनिया में कितना ज़्यादा मीडिया अटेंशन मिल रहा है इस कोरोनेशन की वजह से, इस ताजशाही की वजह से। इसीलिए आज भी वहाँ पास राजा है, क्योंकि कोई भी वहाँ का जो अल्टरनेटिव है उसे चुनना नहीं चाहता। और जब भी ये सवाल उठाया जाता है तो हमेशा मोदी नहीं तो कौन जैसा ही राजा नहीं तो कौन वाला सवाल। और at the end of the day जो पावर रहेगी वो पॉलिटिकल पार्टी जो रूल कर रही है उसी के पास रहेगी, जो पीएम है उसी के पास रहेगी। तो किसी को फ़र्क नहीं पड़ता कि वहाँ पे प्रेसिडेंट हो या वहाँ पास राजा हो, क्योंकि असली पावर तो रूलिंग पार्टी के पास और पीएम के पास ही रहेगी।